देखिए, सालों से एक कहावत सुनते आ रहे हैं कि जब सैया भये कोतवाल तो डर काहे का, लेकिन यहाँ सैया तो कोतवाल नहीं है, लेकिन पिता उप मुख्यमंत्री हैं। जी हाँ, पिछले कुछ दिनों से डिप्टी सीएम premchand bairwa के बेटे का एक वीडियो वायरल हो रहा है, जिसमें वो सुहाने मौसम में बारिश का मजा अपने दोस्तों के साथ एक खुली जीप में ले रहे हैं और पीछे उनको पुलिस की गाड़ी एस्कॉर्ट कर रही है। वो वीडियो इस समय सबसे ज्यादा चर्चाओं में है और सोशल मीडिया पर सबसे ज्यादा वायरल होने वाला वीडियो भी बन चुका है। सबसे पहले आपको वो वीडियो दिखाते हैं जिसमें किस तरीके से डिप्टी सीएम के बेटे अपने दोस्तों के साथ मौज मस्ती करते हुए नजर आ रहे हैं। आपने ये वीडियो देखा। इस वीडियो को वायरल होने के बाद बहुत बड़े सवाल खड़े हुए कि क्या प्रोटोकॉल के तहत डिप्टी सीएम के बेटे को एस्कॉर्ट दी जा सकती है नियमों के तहत। इसके साथ ही premchand bairwa का बेटा जो अभी स्कूल में पढ़ रहा है, जिसकी उम्र 18 साल की भी नहीं हुई है, वह अपने दोस्तों के साथ एक खुली जीप में सरकारी गाड़ी को जो उसको एस्कॉर्ट कर रही है उसके आगे आगे चल रहा है। तो वहीं डिप्टी सीएम premchand bairwa का बयान भी सामने आ गया है। डिप्टी सीएम premchand bairwa अपने बेटे के बचाव में उतरते हुए नजर आए हैं।
देखिए, ये मेरा बच्चा अभी सीनियर स्कूल में पढ़ता है और उसके साथ में स्कूल के बच्चे वो आपसी में दोस्त हैं। और मैं तो माननीय प्रधानमंत्री जी को धन्यवाद देना चाहूँगा इस बात को कि मेरे जैसे व्यक्ति को मु-, राजस्थान का उप मुख्यमंत्री बनाया और उप मुख्यमंत्री बनाने के बाद मेरे बेटे को अगर कोई भारी पैसे वाले लोग या उनको साथ बिठाते हैं, उनकी गाड़ी में बिठा लिया, तो उसने भी देखने का उसने मौका दिया है कि वो भी एक अच्छी गाड़ी को देखा है। तो मैं कहता हूं कि बच्चा है अभी, और अभी तो 18 साल का भी नहीं हुआ, लेकिन वो लोग दे रहे हैं तो मैं तो धन्यवाद मानूंगा कि वहां तक आज मेरे बच्चे को भी पूछने लगे जब मुझे मुख्यमंत्री बनाया।
परिवहन विभाग के आपके पास है और फिर यातायात नियमों की धज्जियां उड़ रही है, इसको लेकर विपक्ष निशाना साध रहा है
नहीं दे, अ, यातायात की कहाँ धज्जियां उड़ी?
कि जैसे हाथ को लेकर के
आ, ऐसा नहीं है, उन्होंने तो कोई एस्कॉर्ट के लिए कहा, मेरे बच्चे की सिक्योरिटी के लिए पीछे चल रही थी मेरी गाड़ी, ना कि एस्कॉर्ट कर रही थी। लेकिन लोगों की भावना है, इस तरह की बातें नहीं करना चाहिए और कर रहे हैं तो ठीक है वो करे, लेकिन मैं मेरे बच्चे को और मैं बच्चों को कोई दोष नहीं देता हूं, क्योंकि वो बच्चे एक स्कूल के दोस्तों के साथ थे और इसमें इस तरह की कोई ऐसी बात नहीं है।
डिप्टी सीएम premchand bairwa से जब ये सवाल पूछा गया कि उनके बेटे को सरकारी गाड़ी एस्कॉर्ट कर रही थी, तो उनका जवाब ये था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक छोटे से आदमी को डिप्टी सीएम बनाया था। इसके साथ ही डिप्टी सीएम के बेटे के दोस्त हैं, यानी कि कुछ अमीर जो दोस्त हैं, यदि वो उनको अपनी गाड़ी में घुमा रहे हैं तो इसमें बुराई क्या है। और जब उनसे सरकारी गाड़ी, पुलिस की गाड़ी के द्वारा एस्कॉर्ट करने का सवाल पूछा गया तो वह इस बात से भी कन्नी काटते हुए नजर आए कि ये कोई बड़ा मामला नहीं है, विपक्ष सिर्फ मेरे बेटे को बदनाम कर रही है और इस मामले को हवा दे रही है। ऐसे में सत्ता में काबिज बीजेपी के डिप्टी सीएम के ये बोल, क्योंकि युवाओं को एक अच्छा रास्ता दिखाने का संदेश देने वाले ये मंत्री, या फिर कहें कि जो, अ, जनप्रतिनिधि हैं, वो अपने बेटे की ऐसी जो वीडियो वायरल हो रहे हैं उनमें यदि उसका बचाव करते हैं और स-, जो मीडिया के सामने बयान देते हैं, तो वह क्या दूसरे बच्चों को कोई उदाहरण पेश कर पाएंगे कि उनको समझा सके। ऐसे में डिप्टी सीएम premchand bairwa ये बयान देकर एक बार फिर से ट्रोल होते हुए नजर आ रहे हैं। आप देखते रहिए The Nagari Media, मैं हूं ललित वर्मा।